शाथियो नमस्कार, मैं शुक्देव शर्मा, प्याक्याता हिंदी, राजकी उसमा दिमिक विद्याले, खुडीकला नागो राजस्तान, मेरे यूटूब चेनल, ग्रीन राजस्तान में आपका हार्दिक श्वागत करता हूँ, इस वीडियो में आज हम चर्चा करेंगे एक ए आश्री नहीं हुआ होगा, क्योंकि इसी बातें आपने बहुत से वीडियो में सुनी होंगी, लेकिन अब आपको दांतों तेले अंगुलिया दबाने ही पड़ेगी, क्योंकि जिस ओस्ती के मैं बात कर रहा हूँ, उसका उपयोग मैंने श्योम किया है, इस ओस्ती का 100% सफ यह ओस्ती है हिंगोट फल, हिंगोट के पेड़ को हिंगोनिया, हिंगोरिया, हिंगुल वे हिंगोर नाम से जाना जाता है, जो राजस्तान सहीत भारत के सभी सुष्क वे अर्द सुष्क सेत्रों में सड़क किनारे, मेड पर वे बन सेत्रों पाये जाता है, हिंगोट फल, नीम्बू के आकार का अंडाकार पिली रंग का फल होता है जिसका बहारी आवरन हटाने बर अंदर गाड़ी भूरी रंग का चिपचिपा बदार्त निकलता है। इसे पाने में गिश कर 15 दिन तक चेरे पर लगाने से चेरे पर निकलने वाले कील मुहासे समाप होकर पुराने कील मुहासों के निशान भी मिट जाते हैं ये दवा लगाने से पेले चेरे को अचित रेशित धोकर पहुँच लें। हिंगोट फल में गुटली होती है, गुटली तोड़ने पर गिरी निकलती है, जिसका रंग पीली आबायुक्त सपेद होता है। चेरेक उठंडे बानी शे धोकर अच्छी दरेशी पहुंच लें, इस तोरान अतेदी खटे, मीठे वे तले भुने खाती पदार्तों से परहेज करें शाग दिवस तक प्राते संध्या दिन में दो बार शंपुन चेरे पर इस दवागा परियोग करना है इसे कील मुआशे तो मिटेंगे ही, कील मुआशों के पुराने दाग भी येसे मिटेंगे, जैसे जेरे पर कभी कील मुआशे हुई ना हो ये चमतकारिक प्रभाव गिरी में पाये जाने वाले देल के रक्थ शोद्य गुण के कारण होता है ताउचा विकार की उत्पती रक्थ विकार से होती है, रक्थ शुद होने पर ताउचा शुद्य कांती युक्त होने लगती है संक्षेप में बात करूँ तो इस वस्दी के नीमित उप्योग से चेरे की काया पलट हो जाती है एक बार इस सस्ती चमतकारी कोस्ती का परियोग करने पर आप बाजार से किसी भी प्रकार की करिम लाना भूल जाएंगे हिंगोट फल की गिरी सस्ते में ओनलाइन या बनसारी की दुकान से खरिच सकते हैं अगर आप मेरे चैनल पर पहली बाहर आये हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब होशे करना चैनल पर अंतक बने रहने के लिए आपका रदे की गेराईयों से बहुत बहुत धन्यवाद